की मैं प्रॉपर जानकारी देने वाला हूँ। अब अगर आपके कोई डाउट्स है बिज़नेस प्लान को लेकर तो वो सारे डाउट्स मेरा वादा है कि इस मीटिंग के बाद आपके दिमाग में नहीं रहेंगे। क्योंकि बहुत से लोगों को अभी की बात करें तो जब से उन लोगों ने सिस्टम को ज्वाइन किया है तो छोटे छोटे डाउट्स अभी तक उनके दिमाग में है बिज़नेस प्लान को लेकर। और हम उन लोगों को बार बार इनवाइट करते हैं कि आप आइए हमारी मीटिंग के अंदर, ताकि मीटिंग के अंदर आप बार बार बिज़नेस प्लान को देखेंगे बार बार बिज़नेस प्लान को समझेंगे तो मेरा वादा है कि आपके दिमाग में डाउट्स नहीं रहेंगे। क्योंकि अगर आपको डाउट से बिज़नेस प्लान को लेकर तो आप जो प्रॉपर बिज़नेस लोगों को एक्सप्लेन करना चाहते हैं, वो सही तरीके से नहीं कर पाएँगे, क्योंकि आपके पास जब तक प्रॉपर नॉलेज नहीं होगी सिस्टम की, तब आप आगे वाले को नहीं दे पाएँगे। तो दोस्तों, हमारा आपको इनवाइट करने का मकसद एक ही है कि आप पहले जो सिस्टम, जो हमें कॉन्सेप्ट मार्केट में सेल करना है, कम से कम उस कॉन्सेप्ट की नॉलेज हमें प्रॉपर लेनी पड़ेगी। क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट सेलिंग बिज़नेस तो है ही, लेकिन साथ में यहाँ पर ट्रेडिशनल बिज़नेस का कॉम्बिनेशन किया है कंपनी ने। तो दोनों चीज़ को हम एक प्लेटफॉर्म के ऊपर लेकर आए हैं। तो ये जो दोनों सिस्टम का कॉम्बिनेशन किया है तो हमें ये सिस्टम को समझना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ हम बातें लाखों रुपए की करते हैं। तो दोस्तों, हमें एक चीज़ देखनी पड़ेगी और एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि जहाँ पर बातें लाखों रुपए की हो रही है तो उस सिस्टम को पहले हम जाने, उसको सीखे और फिर उसको लोगों के पास आगे लेकर जाए। जब तक आप प्रॉपर सीखेंगे नहीं, तब आप आगे वाले व्यक्ति को प्रॉपर जानकारी नहीं दे पाएँगे। तो बार बार आप जब भी मीटिंग हमारी होती है रात को आठ से नौ बजे की, तो आपको भी आना है और हो सके तो आपकी टीम को भी इनवाइट करना है। यहाँ मीटिंग के अंदर एक ही बात आपको बताई जाती है, क्योंकि बिज़नेस प्लान यहाँ पर बदला नहीं है, बिज़नेस प्लान सेम ही है, लेकिन उस बिज़नेस प्लान के अंदर छोटी छोटी क्वेरियाँ लोगों के दिमाग में है। तो बिज़नेस प्लान बदला नहीं है, केवल हमें उस बिज़नेस के अंदर जो क्वेरी आ रही है उसको क्लियर करना है। तब जाके यहाँ पर जो लाखों रुपए की बातें हम लोगों को बता रहे हैं, तो उस लाखों रुपए की इनकम हमें कैसे मिलनी है वो हम समझ पाएँगे। क्योंकि लाखों रुपए कमाने के लिए यहाँ पर कुछ तो हमें सीखना पड़ेगा। जितना ज़्यादा आप नॉलेज इस सिस्टम के बारे में बढ़ाएँगे, उतनी ज़्यादा इनकम आपकी सिस्टम से बढ़ेगी। दोस्तों, डायरेक्ट सेलिंग बिज़नेस के अंदर आज हम देखते हैं कि मार्केट के अंदर बहुत सारी कंपनियाँ चल रही हैं और बहुत सारी कंपनियाँ चल रही है, साथों साथ उनकी एक दूसरे के साथ कंपटीशन भी हो रही है और कंपटीशन करने के बाद वहाँ पर हमें कुछ इनकम आनी है। लेकिन यहाँ पर हम जो प्लेटफॉर्म लेकर आए हैं, हमने यहाँ पर जो सिस्टम लोगों को दी है, उस सिस्टम की बात करें तो किसी भी कंपनी के साथ हम कंपटीशन नहीं करते, क्योंकि ये एक यूनिक प्लेटफॉर्म है, एक यूनिक आइडिया है जो आज तक डायरेक्ट सेलिंग बिज़नेस के अंदर किसी भी कंपनी के पास नहीं है।
यहाँ पर आपको ना किसी को प्रोडक्ट सेल करना है, ना ही आपकी बैग में प्रोडक्ट रखना है, ना ही कोई कंपलसरी परचेज आपको हर महीने यहाँ पर करना है। केवल एक छोटी सी अमाउंट से इस सिस्टम में हमें ज्वाइन होना है और ये सिस्टम समझ लिया हमने, ये सिस्टम की प्रॉपर जानकारी हमने ले ली, तो यही जानकारी हमें लोगों तक पहुंचानी है। क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस एक ऐसा व्यवसाय है जहाँ से हमें नॉलेज से इनकम आने वाली है। और डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस के अंदर आपकी कोई भी एज हो, यहाँ पर आपकी उम्र कोई भी हो मायने नहीं रखती। यहाँ पर एक साठ साल का रिटायर्ड आदमी भी पैसा कमा सकता है, अठारह साल का स्टूडेंट भी अच्छा पैसा कमा सकता है। अगर आप बिजनेस कर रहे हो लाइव, तो बिजनेस के साथ साथ पार्ट टाइम भी इस बिजनेस को करके आप लाखों रुपए कमा सकते हैं, लेकिन आपके एफर्ट्स सिस्टम से होने चाहिए। अगर आप सिस्टम से डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस में काम करते हो तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको अनसक्सेस नहीं कर सकती। आप वहाँ पर हंड्रेड परसेंट सफल होंगे, लेकिन सफल होने के लिए हमें यहाँ पर सीखना पड़ेगा। दोस्तों, यहाँ पर किसी भी तरह का कंपटीशन नहीं है और यहाँ पर आपके ऊपर कोई बॉस भी नहीं है। इसको हम बोल सकते हैं ना बॉस है ना लॉस है। दोस्तों, यहाँ पर कुछ जाता नहीं है हमारा। यहाँ पर हम छोटी सी अमाउंट लगाते हैं और उस अमाउंट से हम यहाँ पर लाखों रुपए कमाने वाले हैं। तो दोस्तों, ये लाखों रुपए कैसे कंपनी देती है, क्या इनकम है, कैसे वर्क करना है, क्या प्रोडक्ट है, किस तरह से लोगों के पास लेकर जाना है, वो सारी जानकारी यहाँ से हमें लेनी है। अगर आपने ये सिस्टम को पहली बार ज्वाइन किया है, अगर आप इस सिस्टम के अंदर पहली बार आए हैं, तो मेरी आपसे एक विनंती है कि इस सिस्टम को लोगों के पास तब लेकर जाइए कि जब आपको इस सिस्टम का प्रॉपर नॉलेज हो। अधूरा नॉलेज आपको अनसक्सेस कर सकता है। तो प्रॉपर नॉलेज के साथ अगर आप लोगों के पास जाएँगे तो उनको हंड्रेड परसेंट सेटिस्फेक्शन के साथ हमारा जो हमारा जो बिजनेस है वो उनको एक्सप्लेन कर पाएँगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आज हम कंपनी के बिजनेस प्लान को समझेंगे और यहाँ पर मैं आपको एकदम सिंपल तरीके से कंपनी का जो बिजनेस प्लान है वो प्रेजेंट करने की कोशिश करूँगा, ताकि बार बार मेरा यहाँ पर आपको बताने का मकसद बार बार हम एक सिस्टम को एक ही तरह से समझेंगे तो मेरे ख्याल से हमारे दिमाग में जो डाउट्स आते हैं वो डाउट्स नहीं आएँगे। और जैसा कि हम चाहते हैं कि एक साफ सुथरा सिस्टम लोगों के पास लेकर जाए, तो हम साफ सुथरा सिस्टम लोगों के पास लेकर जाना चाहते हैं। क्योंकि आज हमने डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस के अंदर देखा है कि बहुत सारी कंपनियाँ बताती कुछ और है और जो मेंबर होते हैं वो सिस्टम को अपभ्रंश करके, मतलब उसके अंदर इतने मिर्च मसाले ऐड कर देते हैं, तो वो जो सिस्टम कंपनी ने बोली है उससे उलट वो अपने मुँह की बात बताकर लोगों को कन्विंस करना चाहते हैं। तो कंपनी यहाँ पर हमें कहती है कि हमें बिजनेस प्लान के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन मिली है वही इंफॉर्मेशन लोगों तक लेकर जानी है, एक भी हमारे मुँह की चीज अंदर ऐड नहीं करनी है।
जैसा कि यहाँ पर हमारी कंपनी बता रही है कि मात्र 525 रुपए से आप सिस्टम को ज्वाइन करिए और 55 करोड़ रुपए कमाने के एक शानदार अवसर, हमारा एक शानदार प्लेटफॉर्म हमसे पाइए। वाकई में दोस्तों लगता है ये जबरदस्त सिस्टम है, लेकिन दिमाग में डाउट्स आएगा आपके कि क्या 525 रुपए लगाकर 55 करोड़ रुपए की इनकम पॉसिबल है? बिल्कुल दोस्तों पॉसिबल है। जब तक हम इस सिस्टम को प्रॉपर तरीके से नहीं समझेंगे तब तक आपके दिमाग में ये डाउट्स बना रहेगा कि कैसे ये 55 करोड़ रुपए की इनकम कंपनी हमें देती है। तो दोस्तों आज आपके दिमाग के जो छोटे-छोटे डाउट्स है उसको क्लियर करने की कोशिश करूंगा इस बिजनेस प्लान के अंदर। तो ये 525 में 55 करोड़ रुपए की इनकम हमारे तक कैसे आएगी, तो हमें जानना है कंपनी की प्रोफाइल को, कंपनी के सफर के बारे में। यहां हम शुरू करेंगे कंपनी से। दोस्तों यहाँ इस मीटिंग के अंदर फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं। कंपनी का नाम है board my trip OPC private limited और कंपनी की वेबसाइट है W W dot board my trip dot com. दोस्तों board my trip business एक ऐसा यूनिक प्लेटफॉर्म हमारे लिए बनकर और हमारे लिए लेकर आया है कि जहां से हम अपने खर्चों से इनकम कमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज तक हम जो भी खर्चे मार्केट से करते आए हैं, आज तक हमने मार्केट से जितने भी खर्चे किए हैं वहां से हमें चवन्नी भी वापस नहीं आई है। लेकिन आप ये प्लेटफॉर्म का यूज करके अपने खर्चे से इनकम कमा सकते हैं, वो भी लाखों रुपए में। दोस्तों बहुत ही यूनिक आइडिया है जिसको कंपनी ने डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस में उतारा है। साथ ही साथ इस सिस्टम को कंपनी ट्रेडिशनल मार्केट में भी प्रमोट कर रही है। तो दोस्तों board my trip कंपनी की शुरुआत कहां से हुई, आज कंपनी किस लेवल पर इस सिस्टम को लेकर जाने वाली है, वो सारी बात इस बिजनेस प्लान के सेशन के अंदर हम समझेंगे। दोस्तों board my trip कंपनी की मैं बात करूं तो कंपनी की शुरुआत अप्रैल 2019 को हुई थी, यानी कि आज ढाई साल कंपनी को पूरा होने आया है डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस में। दोस्तों जब कंपनी 2019 से शुरू हुई थी तब कंपनी की पहली ऑफिस ओपन हुई थी थाईलैंड के पताया सिटी के अंदर, और उस समय कंपनी टूरिज्म सेक्टर को प्रमोट कर रही थी और टूरिज्म सेक्टर के अंदर भी कंपनी ने खास करके थाईलैंड टूर का पैकेज लॉन्च किया था। यानी कि हम बोल सकते हैं कि कंपनी की जो पहली प्रोडक्ट थी जिसको, जिससे लेकर कंपनी ने बिजनेस को प्रमोट किया, वो प्रोडक्ट थी थाईलैंड का टूर पैकेज। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि 2019 में जब कंपनी ने थाईलैंड टूर का पैकेज लॉन्च किया था तो उस पैकेज के माध्यम से 800 से भी ज्यादा लोगों ने अपनी सक्सेसफुल थाईलैंड टूर कंप्लीट की थी। 800 ऐसे हैप्पी क्लाइंट्स है जो board my trip के माध्यम से थाईलैंड घूमकर आए हैं। दोस्तों थाईलैंड ट्रिप ही क्यों चुना कंपनी ने, तो इसका भी लॉजिक है कि थाईलैंड कंट्री ऐसी कंट्री है जो वर्ल्ड के हर एक व्यक्ति घूमना चाहता है, क्योंकि वर्ल्ड के टॉप 10 जो पॉपुलेटर, पॉपुलेट सिटी है, जो पॉपुलर डेस्टिनेशन है, वो थाईलैंड है। और थाईलैंड के अंदर हम बात करें तो इंडिया से हर साल 18 लाख से 20 लाख लोग टूरिस्ट ऐसे हैं जो थाईलैंड घूमने जाते हैं।
अगर ये पैकेज हमने लोगों के बीच इस तरह से प्रमोट कर दिया, अगर उनमें से केवल एक परसेंट मार्केट भी कंपनी कवर करती है तो यहाँ से हजारों लोग हमारे जरिए थाईलैंड घूमने जाने वाले हैं। तो दोस्तों 2019 में कंपनी ने टूरिज्म सेक्टर से अपने बिजनेस की शुरुआत की थी, लेकिन कंपनी की फर्स्ट एनिवर्सरी यानी कि अप्रैल 2020 को कंपनी ने दूसरे सेक्टर के ऊपर भी अपना वर्किंग चालू किया और दूसरा सेक्टर के ऊपर अभी कंपनी वर्क कर रही है जिसका नाम है डिजिटल सेक्टर। दोस्तों जब कंपनी 2020 के अंदर डिजिटल सेक्टर के अंदर अपना कदम रखा, तब कंपनी ने दूसरी ऑफिस ओपन की इंडिया के सूरत सिटी के अंदर। आज कंपनी के टोटल दो ऑफिस है, थाईलैंड में और इंडिया में, और इसी के साथ साथ कंपनी दो सेक्टर में काम कर रही है, टूरिज्म सेक्टर और डिजिटल सेक्टर। दोस्तों कंपनी के लीगलिटी की हम बात करें तो जब 2019 में कंपनी की शुरुआत हुई थी तब हमारी कंपनी थाईलैंड गवर्नमेंट से रजिस्टर थी। आपके स्क्रीन के ऊपर जो सर्टिफिकेट दिख रहा है वो थाईलैंड गवर्नमेंट का है। लेकिन जैसे ही कंपनी ने 2020 के अंदर डिसीजन लिया कि हम डिजिटल सेक्टर में आने वाले हैं, तो कंपनी ने इंडिया से भी रजिस्ट्रेशन किया। लेकिन उस समय कंपनी एज ए प्रोपराइटरशिप हमसे रजिस्टर होकर अपने डिजिटल बिजनेस को प्रमोट कर रही थी। लेकिन खुशी की बात यह है कि आज हमारी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड बन चुकी है। हमारी कंपनी के दो बैंकों में अकाउंट है जिसकी इंफॉर्मेशन आपको स्क्रीन पर दी गई है। दोस्तों यहाँ पर मजे की बात यह है कि कंपनी जो डिजिटल सेक्टर में आई है और डिजिटल सेक्टर के अंदर जो आइडिया लेकर आई है, वो आइडिया आज मार्केट के अंदर किसी भी व्यक्ति के पास नहीं है। जो आइडिया हमें लोगों से अलग बनाता है और हमारे प्लान को यूनिक बनाता है। दोस्तों 2020 के अंदर कंपनी ने हमारा एप्लीकेशन लॉन्च किया जिसका नाम था payzall, और payzall एप्लीकेशन को कंपनी ने all in one services, all in one application के तौर पर लॉन्च किया था। यानी कि वहां से हम बहुत सारी सर्विसेज एक ही जगह से हम यूज कर सकते थे, जैसा कि recharge कर सकते हैं, बिल भर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, पैकेज खरीद सकते हैं, प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, बुकिंग भी कर सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे कंपनी के अंदर लोगों का ग्रोथ बढ़ने लगा, तब कंपनी ने डिसीजन लिया कि कहीं ना कहीं जो ये ऐप, जो ऐप हमने डेवलप की है, कहीं ना कहीं सर्विस हम थर्ड पार्टी से ले रहे हैं, तो आने वाले समय के अंदर हम थर्ड पार्टी से सर्विस ना लेकर ये सारी सर्विसेज खुद प्रोवाइड करेंगे। कंपनी ने 15 अगस्त के दिन अनाउंसमेंट किया कि हम अभी थर्ड पार्टी के सर्विस ना लेकर खुद की सर्विस लेकर आ रहे हैं और हमारी एप्लीकेशन जो अब नई लॉन्च होगी जिसका नाम है payzall. दोस्तों हमारी payzall एप्लीकेशन मार्केट में अभी रन कर रही है। payzall एप्लीकेशन को कंपनी ने यूटिलिटी सर्विसेज के साथ साथ फाइनेंशियल सर्विसेज में कवर किया है। अब हमारी एप्लीकेशन के अंदर जो आने वाले समय के अंदर आपको फीचर्स मिलने वाले हैं, वो फीचर्स यूटिलिटी और साथ में फाइनेंशियल सेक्टर के भी फीचर्स आपको मिलने वाले हैं।
दोस्तों, यहाँ पर आप बताएँगे कि बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन है जो मार्केट में पहले से वर्क कर रही है और जिसका यूज लाखों करोड़ों लोग इंडिया के अंदर कर रहे हैं। तो आज आप ये एप्लीकेशन लेकर लोगों के पास जाएँगे तो स्वाभाविक है कि उन लोगों का क्वेश्चन होगा कि क्या आपकी एप्लीकेशन मार्केट की एप्लीकेशन से ज्यादा बेनिफिट देती है, क्यों हम आपकी एप्लीकेशन को यूज करें, आपकी एप्लीकेशन में ऐसा क्या यूनिक है जो मार्केट की एप्लीकेशन में नहीं है। तो दोस्तों, यहाँ पर हमें कंपैरिजन देखनी पड़ेगी और मार्केट की एप्लीकेशन और हमारी एप्लीकेशन के अंदर डिफरेंस क्या है वो समझना पड़ेगा। अगर हमने ये डिफरेंस को प्रॉपर तरीके से समझ लिया तो हम लोगों को ये डिफरेंस समझा सकेंगे। दोस्तों, आपको मैं लेकर जाता हूं, दो चार साल पहले की बात बताता हूं कि जब मार्केट के अंदर जब करेंसी का जो रूप था, जो हमारी करेंसी को बैन किया था और उसके जगह पे नई करेंसी आई थी, तब लोग डिजिटल डिजिटल ट्रांजैक्शन के बारे में इतना नहीं जानते थे। लेकिन जब नोटबंदी हुई उसके बाद लोगों का जो झुकाव है इंडिया के अंदर वो डिजिटल के प्लेट, डिजिटल प्लेटफॉर्म की ओर बढ़ा है। नतीजा हमने देखा है चार पांच सालों के अंदर, जब पहले paytm वॉलेट हुआ करता था, आज मार्केट के अंदर गूगल पे है, फोन पे है, अमेज़न है, मोबीक्विक है, ऐसे बहुत सारे डिजिटल वॉलेट मार्केट में लॉन्च हुए हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हम उनको यूज कर रहे हैं, उनसे सर्विस ले रहे हैं, तो उन सर्विस को यूज करने से हमें फैसिलिटी मिल रही है। यानी कि जो काम आपके घर से बाहर निकलकर हो रहे थे वो सारे काम आपको घर बैठे हो रहे हैं, यानी कि समय बचता है और सारे काम आपको घर बैठे हो रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज आपने देखी होगी कि जब जब हम ट्रांजेक्शन करते हैं तो हमारे ट्रांजेक्शन के ऊपर जो रेवेन्यू जनरेट होती है, जो इनकम जनरेट होती है, वो उस एप्लीकेशन के मालिक को जाती है। यानी कि आज इंडिया के डिजिटल ट्रांजेक्शन की बात करें तो पर डे ढाई लाख करोड़ रुपए के ट्रांजेक्शन डिजिटल वॉलेट के माध्यम से हो रहे हैं। यानी कि ढाई लाख करोड़ रुपए के ट्रांजेक्शन के ऊपर लाखों रुपए की अमाउंट जो होती होगी वो उस एप्लीकेशन के मालिक को मिल रही है। आज तक उस एप्लीकेशन के मालिक ने हमें शुरुआत के दौर में दो रुपए, पांच रुपए, छह रुपए, पंद्रह रुपए, बीस रुपए ऐसे इंस्टेंट बेनिफिट दिया। लेकिन जैसे जैसे लोगों का ग्रोथ बढ़ने लगा उस एप्लीकेशन की ओर, उस एप्लीकेशन की ओर लोगों का झुकाव बढ़ने लगा, तब उन्होंने देख लिया कि अगर यहाँ पर हम कुछ भी बेनिफिट नहीं देंगे फिर भी ये लोग हमारी एप्लीकेशन को यूज करने वाले हैं। तो दोस्तों, मार्केट की एप्लीकेशन से हमें केवल फैसिलिटी मिली है। अब बात करते हैं हमारी Paysall एप्लीकेशन के बारे में। तो दोस्तों, Paysall एप्लीकेशन को हम जब जब यूज करेंगे तब तब हमें फैसिलिटी तो मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन हमारे हर एक ट्रांजेक्शन के ऊपर कंपनी हमें एक या दो रुपया इंस्टेंट कमीशन देती है और साथ ही साथ अप टू फिफ्टी परसेंट तक के cashback पॉइंट भी देती है। यानी कि कंपनी जो हमें cashback पॉइंट देती है वो कहीं ना कहीं उसको जो मिलने वाला प्रॉफिट है वो फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट हमारे साथ शेयर करती है। यानी कि हम कंपनी के फिफ्टी परसेंट पार्टनर है, जहां से हम सर्विस यूज करेंगे वहां से हमें फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट शेयर आने वाला है।
दोस्तों, हमारी एप्लीकेशन के ऊपर जितनी भी सर्विसेज कंपनी ने लॉन्च की है, उन सारी सर्विसेज के ऊपर कंपनी ने cashback पॉइंट दिए हैं और वो सारे cashback पॉइंट पहले से फिक्स है। recharge के ऊपर अप टू साढ़े बारह परसेंट तक के cashback पॉइंट मिलते हैं, बिल भरने के ऊपर अप टू ढाई परसेंट तक के cashback पॉइंट मिलते हैं। इसी तरह से सारी सर्विसेज के ऊपर हमें cashback पॉइंट कंपनी ने दिए हैं। अब हम यहाँ से जब जब सर्विसेज को यूज करेंगे तब तब कंपनी हमें cashback पॉइंट देगी, इंस्टेंट कमीशन भी देगी। आप जो cashback पॉइंट कमा रहे हैं सर्विस को यूज करके, वो सारे cashback पॉइंट आपके board my trip के cashback वॉलेट में जमा होंगे। अब आपका यहाँ पर डाउट आएगा, अब यहाँ पर आपकी जिज्ञासा बढ़ेगी कि ये जो cashback पॉइंट कंपनी देती है उससे हमें प्रॉफिट शेयरिंग कैसे मिलेगा? क्या ये cashback पॉइंट से हमें इनकम में कन्वर्ट होना है? ये cashback पॉइंट, cashback पॉइंट से हमारे बैंक अकाउंट में इनकम आनी है? बिल्कुल दोस्तों, ये जो cashback पॉइंट हम कमा रहे हैं ये वन टाइप हमारी इनकम है, लेकिन उस इनकम को हमारे बैंक अकाउंट में पहुँचाने के लिए कंपनी ने एक सिस्टम बनाई है। उस सिस्टम को भी हम यहाँ पर समझेंगे। दोस्तों, cashback पॉइंट से इनकम के लिए यहाँ पे बनाया है, ये कैसे पुल करता है इसको हम से समझेंगे। दोस्तों, जैसे कैश वॉलेट में जमा हो जाते हैं सर्विस को यूज करके, तो इंस्टेंट सॉफ्टवेयर 500 cashback पॉइंट के बदले में आपकी एक आईडी जनरेट कर देता है। सिंपल भाषा में हम यहाँ पर समझे तो 500 cashback पॉइंट के बदले में आपकी एक आईडी बनती है और जो आईडी बनी है उससे आपको 1500 रुपए की इनकम मिली। आप सोचेंगे यहाँ पर जो मेरी आईडी बनी है क्या मेरे ट्री में दिखेगी, क्या मेरे लेवल में दिखेगी? नहीं दोस्तों, आपकी जो आईडी बनी है उसका केवल काम है cashback पूल तक का ही, वो आईडी cashback पूल तक ही सीमित है। ये cashback पूल से जो आपको 1500 रुपए इनकम मिल रही है, तो इस इनकम का हम रेशियो निकालें तो cashback पॉइंट जो हमारा 500 जा रहा है उसके बदले में हमें यहाँ पर 1500 रुपए की इनकम आ रही है। तो एक cashback पॉइंट की वैल्यू यहाँ पर हम देखें तो तीन रुपए के करीब एक cashback पॉइंट की वैल्यू बनती है। अब ये cashback पॉइंट से इनकम हमारे बैंक अकाउंट में कैसे आएगी? तो जिस तरह से आपने payzall की सर्विस यूज करके पांच बैक पॉइंट के बदले में आपकी एक आईडी बनाई जो ऑटोमेटिक तरह से ऑल ओवर इंडिया में जितने भी payzall के यूजर होंगे उन सभी यूजर्स के 500 cashback पॉइंट के बदले में आईडी ही बनती जाएगी। और cashback पूल के अंदर कंपनी का जो सॉफ्टवेयर है वो ऑटोमेटिक आईडी को मैनेज करता है। यहाँ पर cashback पूल के अंदर टोटल दो लेवल है। मान लीजिए आज आपकी फर्स्ट आईडी लगी है cashback पूल के अंदर, तो आपके पहले लेवल में ऑल ओवर इंडिया से 10 आईडी लगेगी।
उन उन सभी आईडी से आपको दस दस रुपए की इनकम मिलेगी, यानी कि पहले लेवल से सौ रुपए आपको आएँगे, दूसरे लेवल में सौ आईडी जनरेट होगी, उन सभी आईडी से आपको फोर्टीन रुपीज आएँगे, यानी कि टोटल चौदह सौ रुपए की इनकम दूसरे लेवल से आएगी। तो दोनों लेवल से एक आईडी पे आपको पंद्रह सौ रुपए मिलेंगे। अब यहाँ पर बात करें कि ये पंद्रह सौ रुपए की इनकम कब तक हमारे बैंक अकाउंट में आ सकती है, तो दोस्तों ये जो कंपनी का cashback पूल इनकम है वो कंपनी के ग्रोथ के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पर हम बात करें तो आज कंपनी के पास जो payzall के यूजर है वो लिमिटेड है, यानी कि पर डे जो आईडी जनरेट होती है वो दो तीन हजार होती है, लेकिन आने वाले समय के अंदर जैसे जैसे यूजर्स बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे cashback पूल के अंदर आईडी भी बढ़ती जाएगी। तो अभी हम बात करें तो ये पंद्रह सौ रुपए की इनकम आपको तीन महीने में भी मिल सकती है, छह महीने में भी मिल सकती है और एक साल में भी मिल सकती है। लेकिन दोस्तों एक चीज आप यहाँ पर समझिए कि आज तक हमने मार्केट की एप्लीकेशन को यूज किया है, मार्केट से खर्चा किया है, तब हमें ये इनकम नहीं मिल रही थी जो यहाँ से हमें मिलने वाली है। सिंपल सी बात करूं तो पांच सौ रुपए आपको मिलना है, वो आपकी है। मैं बोलता हूं एक साल में भी आए तो बुरा क्या है, क्योंकि मार्केट से तो ये इनकम हमें आनी ही नहीं वाली थी, यहाँ से कंपनी हमें प्रॉफिट शेयरिंग करके ये इनकम दे रही है। तो जैसे जैसे कंपनी के अंदर यूजर्स बढ़ते जाएँगे तो ये जो इनकम मिलने मिलने की जो लिमिट है वो भी कम होती जाएगी। अभी मैं लास्ट बारह दिन की बात करूं तो सैटरडे से जब कंपनी की एप्लीकेशन स्टार्ट हुई है, जो अपडेट्स आए हैं और उसके अंदर कंपनी ने जो गिफ्ट कार्ड को भी लॉन्च किया है, तो पर डे यहाँ पर पांच लाख से सात लाख रुपए के ट्रांजेक्शन हो रहे हैं। और अभी अमेज़न, बिग flipcart के ऊपर जो सेल चल रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर पर डे जो आइडिया एक्टिव होती है, जो cashback पूल के अंदर आती है, उसका ग्रोथ भी बढ़ चुका है। यहाँ पर लास्ट बारह दिन की बात करूं तो सत्तर हजार आईडी ऐसी है जो यहाँ cashback पूल के अंदर आई है, यानी कि अब यहाँ पर जो यूजर है वो बढ़ते गए हैं और जिसके चलते यहाँ पर बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनके अकाउंट में पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपए की इनकम पहुँच चुकी है। दोस्तों यहाँ पर कंपनी के बिजनेस प्लान की बात करेंगे, व्यक्ति का बिजनेस चाहता है तो उसको लाइफ टाइम पैकेज एक परचेस करना है, वो है पांच सौ पच्चीस रुपए का। पांच सौ पच्चीस रुपए से आपने ज्वाइनिंग किया है तो आपको किसी भी तरह का रिन्यूअल चार्ज नहीं देना है और आप कंपनी के अंदर लाइफ टाइम के लिए मेंबर बन जाते हैं। दोस्तों ये बिजनेस प्लान की खासियत देखिए, और बहुत ही अच्छी बात यह है कि कंपनी ने ये बिजनेस प्लान के अंदर सभी लोगों का ध्यान रखा है। यहाँ पर इस बिजनेस प्लान के अंदर हम ज्वाइन हो चुके हैं तो यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिल रहे हैं। अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि मैं खर्चे से इनकम कमाऊं और केवल कंपनी की एप्लीकेशन को यूज करूं, तो ऐसे व्यक्ति के लिए ट्रेडिशनल प्लेटफॉर्म भी रेडी किया है।
अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि मैं यहाँ पर लोगों को बिजनेस प्लान शेयर करके एक Team बनाकर और डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस के माध्यम से काम करना चाहूँ, तो उस तरह से आप करोड़ों रुपए भी कमा सकते हैं। यहाँ पर कंपनी ने हमें चॉइस दी है कि आप किस चॉइस के ऊपर वर्किंग करना चाहते हैं। तो दोस्तों, कंपनी ने यहाँ पर सभी लोगों का ध्यान रखा है, इसीलिए हम बोलते हैं कि ये डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस के साथ साथ ट्रेडिशनल बिजनेस का भी कॉम्बिनेशन है। अब यहाँ पर ज्वाइनिंग ऑप्शन की जो प्रोसेस है, ज्वाइनिंग करने की जो प्रोसेस है, उसको हम समझेंगे। दोस्तों, आपको तीन स्टेप अपने दिमाग में फिट कर देना है। पहला स्टेप है कि कोई भी व्यक्ति board my trip business के अंदर फ्री में ज्वाइनिंग हो सकता है, एक भी रुपया देने की जरूरत नहीं है, उनका फ्री में रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। लेकिन फ्री में जुड़ने पर भी उस मेंबर को केवाईसी डॉक्यूमेंट अपडेट करना जरूरी है, क्योंकि ये गवर्नमेंट का रूल्स है। दूसरे स्टेप की बात करूं तो जैसे ही आपकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है तो तुरंत सॉफ्टवेयर आपके मोबाइल और ईमेल के ऊपर आईडी नंबर और पासवर्ड का मैसेज कर देता है, यानी कि आप कंपनी के अंदर मेंबर बन चुके हैं। अभी तक आपने अपनी आईडी को एक्टिव नहीं किया है, कोई बात नहीं है, फ्री में जुड़ने वाले मेंबर भी कंपनी की payzall एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं और फ्री वाले मेंबर को भी कंपनी यहाँ पर cashback पॉइंट देती है। अब बात करेंगे तीसरे पॉइंट की। दोस्तों, तीसरा जो स्टेप है वो इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसलिए इंपॉर्टेंट स्टेप है कि अगर कोई व्यक्ति board my trip से इनकम लेना चाहता है तो उसका आईडी एक्टिव होना जरूरी है। अगर आपका आईडी एक्टिव नहीं है तो आपको इनकम जो मिलनी है वो आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएगी, कंपनी के पास होल्ड रहेगी। जब आप अपनी आईडी को एक्टिव करेंगे तब आपके अकाउंट में जो सारी इनकम कंपनी के पास होल्ड थी वो सारी इनकम ट्रांसफर हो जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर कंपनी ने टोटल चार पैकेज बनाए हैं। पहला पैकेज है पांच सौ पच्चीस रुपए का, दूसरा पैकेज है एक हजार पचास रुपए का, तीसरा पैकेज है इकतीस सौ पचास का और चौथा पैकेज है छह हजार तीन सौ का। लेकिन दोस्तों, कोई मेंबर इस सिस्टम के साथ जुड़ना चाहता है और पैसे कमाना चाहता है तो उसको केवल एक ही पैकेज परचेस करना है और वो है पांच सौ पच्चीस रुपए का। पैकेज की कॉस्ट है पांच सौ रुपए, लेकिन पांच परसेंट जीएसटी की अमाउंट जुड़ जाती है, इसलिए पैकेज की अमाउंट हो जाती है पांच सौ पच्चीस रुपए। दोस्तों, मुझे जुड़ना है या कोई भी व्यक्ति को इस सिस्टम के साथ जुड़ना है तो पांच सौ पच्चीस रुपए से ही आईडी एक्टिव कर सकता है, क्योंकि बाकी के जो तीन पैकेज कंपनी ने यहाँ पर हमें बताए हैं वो पैकेज ऑटो अपग्रेड होने वाले हैं, जिसके लिए हमें जेब से एक भी रुपया देने की जरूरत नहीं है। जब जब हम इस सिस्टम से इनकम कमाते जाएंगे तब तब उस इनकम में से बीस परसेंट डिडक्ट होगा, एक एक के सारे पैकेज ऑटो अपग्रेड होंगे।
तो दोस्तों, यहाँ पर हम हमारा आईडी पाँच सौ पच्चीस रुपए से एक्टिव कर लिया है। तो ये 525 के पैकेज क्या बेनिफिट से जो हम मिलता है, बेनिफिट कंपनी हमें देती है एक रुपया डेली बोनस ढाई सौ टाइम। दोस्तों एक एक रुपया करके आपको ढाई सौ टाइम मिलेगी अमाउंट ढाई सौ रुपए की, लेकिन ये अमाउंट आपको मिलेगी कंपनी की payzall एप्लीकेशन। दूसरा बेनिफिट है दो रुपया डेली क्लेम बोनस ढाई सौ टाइम के दो दो रुपया करके आपको पांच सौ रुपए की जो अमाउंट मिलेगी board my trip के कमीशन वॉलेट में मिलेगी। तीसरा बेनिफिट कंपनी यहाँ पर देती है 500 ट्रैवल पॉइंट। एक ट्रैवल पॉइंट की कीमत है एक रुपया, यानी कि कंपनी हमें यहाँ पर पांच सौ रुपए के ट्रैवल पॉइंट देती है। अभी ये एक ऑफर के तहत कंपनी हमें फ्री में देती है, क्योंकि अभी कंपनी ये पैकेज को प्रमोशन कर रही है, इसलिए ये 500 ट्रैवल पॉइंट आपको फ्री में दे रही है। अब आप सोचेंगे कि ये जो ट्रैवल पॉइंट कंपनी ने हमें दिया है तो इसका यूज हम कहां कहां कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला यूज यहां पर आप कर सकते हैं कि जब आप कंपनी के द्वारा थाईलैंड टूर का पैकेज रखा है, तो जब आप थाईलैंड टूर का पैकेज परचेस करेंगे तो उस समय ये 500 ट्रैवल पॉइंट का यूज कर सकते हैं। और दूसरा यूज है कि कंपनी जो रात को लकी ड्रॉ निकालती है, तो उस लकी ड्रॉ में अगर आपको पार्टिसिपेट होना है तो आप ये ट्रैवल पॉइंट से लकी ड्रॉ की कूपन भी परचेस कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा चौथा बेनिफिट कंपनी हमें देती है कि जैसे ही हमारी आईडी पाँच सौ पच्चीस रुपए से एक्टिव हो जाती है तो उसी समय हमारा एक आईडी ऑटोमेटिक जनरेट हो जाता है cashback पूल में, मतलब वहां से आपको पंद्रह सौ रुपए की भी इनकम मिलनी है। तो टोटल पाँच सौ पच्चीस रुपए का जो पैकेज है उसमें कंपनी हमें सत्ताईस सौ पचास रुपए का बेनिफिट देती है। दोस्तों पाँच सौ पच्चीस रुपए का जो पैकेज है उसके अंदर कंपनी के कुछ रूल्स है, उसको भी आपको समझना जरूरी है। पहला रूल्स है, ये जो डेली क्लेम बोनस की इनकम कंपनी हमें देती है उसको लेने आपकी आईडी डॉक्यूमेंट अपडेट होना जरूरी है। दूसरे रूल से डेली क्लेम बोनस की इनकम आपकी ज्वाइनिंग डेट से एक साल तक की वैलिडिटी में मिलती है। तीसरा रूल्स कि डेली क्लेम बोनस की इनकम छुट्टी मतलब सैटरडे संडे जो भी हॉलीडे आएगा वो छुट्टी बाकी के दिन मिलेगी। और जब आपकी आईडी पे एक रुपए इनकम जाए उसके बाद आपकी आईडी पे डेली क्लेम बोनस मिलना बंद हो जाता है। अब यहाँ पर बात करेंगे टाइप ऑफ इनकम की। तो दोस्तों यहाँ पर छह टाइप की इनकम है। पहली इनकम है रेफरल बोनस, दूसरी इनकम है लेवल बोनस, तीसरी इनकम है बूस्टर लेवल बोनस, चौथी इनकम है रिवॉर्ड्स एंड फंड, पांचवी इनकम है पूल बोनस और छठी इनकम है लीडरशिप बोनस।
दोस्तों, यहाँ पर हम एक एक करके सारी इनकम को क्लियरली समझेंगे। पहली इनकम की बात करें रेफरल बोनस जो हमें पंद्रह परसेंट मिलती है। दोस्तों, कंपनी में जब भी इनकम कैलकुलेशन की बात आती है तो बहुत से लोग यहाँ पर प्रश्न करते हैं कि जो हमें पंद्रह परसेंट मिलना है वो क्या पांच सौ पच्चीस रुपए की अमाउंट पर मिलना है? नहीं दोस्तों, यहाँ पर कंपनी जो पंद्रह परसेंट इनकम डिस्ट्रीब्यूट कर रही है रेफरल बोनस, वो पांच सौ रुपए के ऊपर कर रही है, क्योंकि पच्चीस रुपया तो जीएसटी अमाउंट है, तो पांच सौ रुपए के पंद्रह परसेंट आपको मिलेंगे सेवेंटी फाइव रुपीज। आप अपनी आईडी से जितने भी लोगों को डायरेक्ट रेफर करते हैं उन सभी डायरेक्ट रेफर से आपको सेवेंटी फाइव रुपीज आएगा। लेकिन साथ में यहाँ पर कंपनी का जो यूनिक प्लान, यूनिक सिस्टम इसलिए बन जाती है कि कंपनी ने यहाँ पर तीन बाई तीन की मैट्रिक्स का प्लान रखा है। ये तीन बाई तीन की मैट्रिक्स वर्क कैसे करती है? तो आपके पहले लेवल में तीन मेंबर आते हैं, तो तीन मेंबर से आपका पहला लेवल कंप्लीट होता है। दूसरे लेवल में तीन के मल्टीप्लाई बाय तीन यानी कि नौ लोग आते हैं, तब आपका दूसरा लेवल कंप्लीट होता है। तो इस तरह से तीन बाय तीन की मैट्रिक्स में आपके लेवल बनते हैं। अब यहाँ पर हम छोटे से एक एग्जाम्पल से समझ समझते हैं। यहाँ पर आपने अपनी आईडी से तीन लोगों को डायरेक्ट रेफर किया है, तो तीन लोगों से आने से आपका पहला लेवल कंप्लीट हो चुका है। आपको तीनों मेंबर से जो सेवेंटी फाइव रुपीज मिलना था वो इनकम आ गई है। अगर कल आप कोई चौथे व्यक्ति को आपकी आईडी से डायरेक्ट रेफर करते हैं तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर देखता है कि आपका पहला कंप्लीट हो चुका है, तो जो चौथा डायरेक्ट आपने जोड़ा है वो ऑटोमेटिक आपके दूसरे लेवल में चला जाता है। यहाँ पर जैसे ही लेवल कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद जो कोई स्पॉन्सर आता है आपसे तो वो डायरेक्ट नीचे चला जाता है। तो इस तरह से तीन बाय तीन की मैट्रिक्स में काम होता है। दोस्तों, बात करें दूसरी इनकम के बारे में, लेवल बोनस जो हमें 45% मिलनी है। आपको पहले लेवल से 10% इनकम आएगी। पहले लेवल में जो तीन मेंबर जुड़ेंगे उन तीन मेंबर से 50-50 आएंगे। दूसरे लेवल से 15% इनकम आएगी। दूसरे लेवल में जो नौ मेंबर जुड़ेंगे उन सभी मेंबर से आपको पचहत्तर पचहत्तर रुपए आएंगे। तीसरे लेवल से 20% इनकम आएगी, यानी कि तीसरे लेवल में जो 27 मेंबर जुड़ेंगे उन 27 मेंबर से आपको सौ सौ रुपए मिलेंगे। इस तरह से कंपनी 45% लेवल बोनस हमें डिस्ट्रीब्यूट करती है हमारे पहले तीन लेवल में। तीसरी इनकम की बात करते हैं, बूस्टर लेवल बोनस। हमें बूस्टर लेवल बोनस इनकम लेने के लिए ऐसे लोगों को जरूरी है। तो ये क्वालिफाई हो चुके हैं। अब आपको कंपनी आपके चौथे लेवल से बारहवें लेवल में जो तीस परसेंट इनकम है वो आपको देगी। चौथे लेवल से आपको पांच रुपए आएंगे पर आईडी, पांचवें और छठे लेवल से पर आईडी दस दस रुपए, सात आठवें लेवल से पर आईडी पंद्रह पंद्रह।
पर दस से पर आई बीस आएँगे, ग्यारह लेवल पच्चीस रुपए आएँगे, बारहवें लेवल से पर आईडी आपको तीस रुपए आएँगे। दोस्तों, यहाँ पर हम समझेंगे कंपनी की लेवल इनकम के कैलकुलेशन के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर कंपनी का जो बिज़नेस प्लान है वो दिखने में हमें 525 का भले ही लग रहा है, लेकिन हमारा जो बिज़नेस प्लान है वो साढ़े दस हजार रुपए का है। अगर सीधे ही हम साढ़े दस हजार रुपए का पैकेज को पैकेज को लेकर लोगों के पास जाएँगे तो कोई भी व्यक्ति तुरंत ज्वाइन नहीं कर पाएगा। लेकिन इस बिज़नेस प्लान की बहुत अच्छी बात यह है कि हम जो मेंबर को पांच रुपए से जोड़ रहे हैं वो मेंबर आने वाले समय के अंदर ऑटो अपग्रेड होकर एक हजार पचास में जाता है, यानी कि अब उसका पैकेज की वैल्यू बढ़ गई है पंद्रह सौ रुपए वाली। अब उसका पैकेज इकतीस सौ पचास में ऑटो अपग्रेड होगा, अब इसके बाद छह हजार तीन सौ में ऑटो अपग्रेड होगा। तो इस तरह से चार बार उसके पैकेज अपग्रेड होने हैं। जब हमने उस मेंबर को पांच सौ पच्चीस रुपए से इस बिजनेस में जोड़ा तब तो हमें इनकम मिली, लेकिन जब जब उसका आईडी एक्टिव होता गया, ऑटो अपग्रेड होता गया, तब तब भी इनकम हमें मिली। यहाँ पर हमें एक बार जोड़ना है लेकिन इनकम चार बार लेना है। तो ये बिजनेस प्लान बहुत ही यूनिक है दोस्तों। एक बार काम करना है, चार बार इनकम लेना है। दोस्तों, यहाँ पर कंपनी की जो पैकेज है उस पैकेज में कितनी कमा सकता पूल के अंदर गया है। 525 के पैकेज की बात करें तो दो करोड़ प्लस की हम ले सकते हैं। एक हजार पचास के पैकेज की बात करें तो चार करोड़ प्लस कम ले सकते हैं। इकतीस सौ पचास के पैकेज की बात करें तो तेरह करोड़ प्लस की इनकम ले सकते हैं और छह करें तो छब्बीस करोड़ प्लस की इनकम यहाँ से हम कमा सकते हैं। अब यहाँ पर हम समझेंगे कंपनी की किसी भी तरह का टाइम है, जब जब आप अपने लेवल को कंप्लीट करते जाएँगे तब तब आपको यहाँ पर रिवॉर्ड्स और फंड की अमाउंट मिलती जाएगी। दोस्तों, चारों पैकेज में लेवल कंप्लीट करने पर यहाँ पर हमें रिवॉर्ड्स मिलते हैं। पहले दो पैकेज की हम बात करें तो वो पहले दो दो पैकेज है पाँच सौ पच्चीस का और एक हजार पचास का, उसमें जो रिवॉर्ड्स की अमाउंट मिलेगी वो हमारे यूटिलिटी वॉलेट में जाएगी। और दूसरे दो पैकेज की बात करें इकतीस सौ पचास और छह हजार तीन सौ में जो हमें रिवॉर्ड्स की अमाउंट मिलनी है वो सीधे हमारे बैंक अकाउंट में जाएगी। तो ये पांच रुपए मिलेंगे, दूसरा लेवल कम पर सौ रुपए मिलेंगे। तो इस तरह हमने जब जब किए तब तक कंपनी यहाँ पर रिवॉर्ड्स देगी। रिवॉर्ड्स की हमारी इनकम है, तो रिवॉर्ड्स के अमाउंट में से कंपनी पाँच परसेंट और पाँच परसेंट एडमिन है और उसके बाद अमाउंट है आपके वॉलेट में या तो आपके बैंक अकाउंट ट्रांसफर करती है।
पांचवी इनकम की बात करेंगे दोस्तों, पांचवी इनकम है पुल बोनस। यहाँ पर कंपनी ने दो तरह के पुल बनाए हैं। पहला पुल है वर्किंग पुल, मतलब आपकी Team से जो भी मेंबर पुल के लिए क्वालिफाई होगा तो उसका बेनिफिट आपको वर्किंग पुल में मिलेगा। एक तरह से हम बोले तो ये चीज बोल सकते हैं कि हमारी Team से जो मेंबर क्वालिफाई होगा उसका बेनिफिट हमें वर्किंग पुल से आएगा। और दूसरा पुल है नॉन वर्किंग पुल, ये कंपनी का ऑटो पुल है। यहाँ पर टाइमिंग बहुत बड़ी चीज है और टाइमिंग का बहुत बड़ा रोल है कंपनी के ऑटो पुल के अंदर। जो मेंबर जितना जल, ज्यादा जल्दी क्वालिफाई होता है तो उसकी पोजीशन आगे रहती है और उसके बाद क्वालिफाई होने वाले मेंबर की पोजीशन उसके बाद रहती है। यहाँ पर टाइमिंग सेकंड सेकंड का भी रहता है, एक एक मिनट का भी रहता है, उस हिसाब से आपकी पोजीशन तय होती है। अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि ये दोनों पुल की इनकम हमें मिले और हमारा आईडी ये दोनों पुल की इनकम लेने के लिए क्वालिफाई हो, तो यहाँ पर एक छोटी सी कंडीशन है कि हमारी आईडी से 10 लोगों को डायरेक्ट जोड़ना है। जैसे ही आप अपनी आईडी से 10 लोगों को डायरेक्ट जोड़ देते हैं तो आप ये दोनों पुल की इनकम लेने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं और आप पहुंच जाते हैं कंपनी के पहले पुल में, मतलब ब्रॉन्ज पुल में। वहां से आपको दो हजार रुपए की इनकम होने वाली है। ब्रॉन्ज से सिल्वर में दस हजार रुपए की, सिल्वर से गोल्ड में एक लाख रुपए की, गोल्ड से प्लेटिनम में दस लाख रुपए की और प्लेटिनम से डायमंड में एक करोड़ और डायमंड से मिलियनर में दस करोड़ की इनकम होनी है। यहाँ पर कंपनी ने टोटल छह पुल बनाए हैं। छह पुल वर्किंग पुल में भी है और छह पुल नॉन वर्किंग पुल में भी है। तो टोटल छह पुल की इनकम की हम बात करें तो ग्यारह करोड़ रुपए की इनकम हम वर्किंग पुल से कमा सकते हैं और ग्यारह करोड़ रुपए की इनकम हम नॉन वर्किंग पुल से कमा सकते हैं। तो यहाँ पर हम समझेंगे कंपनी के ब्रॉन्ज पुल को। जैसे ही हमने दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ा तो हम पहुंच गए कंपनी के ब्रॉन्ज पुल में। ये वाली पोजीशन है बाद और से किसी भी से, से किसी भी पुल में क्वालिफाई होकर आता है तो सॉफ्टवेयर उसे आपकी डाउनलाइन में वन बाय वन करके मैनेज करता है। तो ब्रॉन्ज पुल को हम दस आईडी चाहिए, उन सभी आईडी आपको दो सौ रुपए की इनकम मिलेगी, मतलब हजार रुपए की इनकम आप ब्रॉन्ज पुल से कमाकर पहुंच जाएंगे कंपनी सिल्वर पुल में। और यहाँ पर आपने ब्रॉन्ज को क्वालिफाई कर लिया है तो में। यहाँ पर एक और इनकम कंपनी हमें एक्स्ट्रा देती है और जबरदस्त इनकम है जो हमें हमारी डाउन लाइन को सपोर्ट करने पर मिलती है, जिसका नाम है team referral bonus. Team referral bonus income कैसे डिस्ट्रीब्यूट कंपनी करती है इसको भी हम समझते हैं। मान लेते हैं कि हम ब्रॉन्ज पुल से जब जब 200-200 रुपए कमाएंगे तब तब हमारी तीन अपलाइन को, दो सौ रुपए के दस परसेंट Team रेफरल बोनस मिलेगा। आपकी जो पहली अपलाइन होगी उसे दो सौ रुपए का पांच परसेंट मिलेगा, दूसरी अपलाइन को दो सौ रुपए का तीन परसेंट मिलेगा और तीसरी अपलाइन को दो सौ रुपए का दो परसेंट मिलेगा। आप ब्रॉन्ज पूल से दस बार दो सौ दो सौ रुपए कमाएंगे तो आपकी तीन अपलाइन भी दो सौ रुपए के दस परसेंट दस बार कमाएगी। अब यहां से दो हजार रुपए की इनकम लेकर आप सिल्वर पूल में को क्वालिफाई करने के लिए, मतलब सिल्वर पूल की इनकम लेने के लिए हमें दस ब्रॉन्ज आईडी चाहिए। उन सभी आईडी से एक एक मिलेंगे। टोटल दस हजार रुपए की इनकम हमें सिल्वर में मिलती है और हम पहुंच जाते हैं कंपनी के गोल्ड पूल में। यहाँ पर कंपनी हमें एक री आईडी ब्रॉन्ज पूल में देती है और पांच री आईडी cashback पूल में देती है और हमारी तीन अपलाइन को दस परसेंट Team रेफरल बोनस मिलता है, वो भी दस बार। अब बात करेंगे कंपनी के गोल्ड पूल के बारे में। दोस्तों, गोल्ड पूल से एक लाख रुपए की इनकम लेने के लिए हमें दस सिल्वर आईडी चाहिए। उन सभी आईडी से दस दस हजार रुपए मिलते हैं और गोल्ड पूल को क्वालिफाई करके हम पहुंच जाते हैं प्लेटिनम पूल में। यहाँ पर कंपनी हमें पांच री आईडी ब्रॉन्ज पूल में देती है और पच्चीस री आईडी cashback पूल में देती है और यहाँ पर हमारी तीन अपलाइन को दस percent team referral bonus distribute होता है, वो भी दस बार। सिल्वर पूल से हम पहुंच चुके हैं कंपनी के प्लेटिनम पूल में। प्लेटिनम पूल से दस लाख रुपए की इनकम लेने के लिए यहाँ पर दस गोल्ड आईडी चाहिए। उन सभी आईडी से हमें एक एक लाख रुपए की इनकम मिलती है। टोटल दस लाख रुपए की इनकम प्लेटिनम पूल से कमाकर हम पहुंच जाते हैं डायमंड पूल में। यहाँ पर कंपनी हमें पच्चीस री आईडी ब्रॉन्ज पूल में देती है और एक सौ पच्चीस री आईडी cashback पूल में देती है और हमारी तीन अपलाइन को दस परसेंट Team रेफरल बोनस जाता है, वो भी दस बार। डायमंड पूल में हम पहुंच चुके हैं। डायमंड पूल में हमें दस प्लेटिनम आईडी चाहिए, दस दस लाख रुपए की इनकम मिलेगी। टोटल एक करोड़ रुपए की इनकम हम पहुंच जाएंगे कंपनी के मिलियनर पूल में। कंपनी यहाँ पर हमें 125 री आईडी ब्रॉन्ज पूल में देती है और 500 री आईडी cashback पूल में देती है और साथ ही साथ हमारी तीन अपलाइन को 10 परसेंट Team रेफरल बोनस मिलता है, वो भी 10 बार। दोस्तों, यहाँ से हम पहुंच चुके हैं मिलियनर पूल में। मिलियनर पूल से यानी कि पूल को क्वालिफाई कर लेते हैं तो हमें हमें कंपनी 500 री आईडी ब्रॉन्ज पूल में देती है और ढाई हजार री आईडी कंपनी cashback पूल में देती है और हमारी तीन अपलाइन को 10 परसेंट Team रेफरल बोनस मिलता है, वो भी 10 बार। बात करेंगे कंपनी की छठी इनकम के बारे में। दोस्तों, छठी इनकम है लीडरशिप बोनस, जो हमें पांच परसेंट मिलता है। दोस्तों, लीडरशिप बोनस इनकम लेने के लिए हमारा तीसरा लेवल कंप्लीट होना जरूरी है।
जैसे ही आपका तीसरा लेवल कंप्लीट हो जाता है, आपको एक परसेंट लीडरशिप बोनस आएगा। चौथा लेवल कंप्लीट हो जाता है तो आपको डेढ़ परसेंट आएगा। पांचवा लेवल कंप्लीट हो जाता है तो आपको दो परसेंट लीडरशिप बोनस आएगा। इसी तरह से जैसे जैसे आप लेवल को कंप्लीट करते जाएँगे, वैसे वैसे आपको लीडरशिप बोनस का जो परसेंटेज है वो भी प्लस होता मिलता जाएगा। दोस्तों, लीडरशिप बोनस इनकम जो पांच परसेंट हमें मिलती है वो हमारे Team के बिजनेस के ऊपर मिलती है और ये इनकम हमें डिफरेंस बेस के ऊपर मिलती है। एक एग्जाम्पल तो को समझे जानते हैं कि हमारा चौथा लेवल कंप्लीट हो चुका है, मतलब हमें डेढ़ परसेंट लीडरशिप बोनस मिलना है और किसी हमारे कोई डायरेक्ट स्पॉन्सर व्यक्ति ने तीसरा लेवल कंप्लीट कर लिया है तो उसे एक परसेंट लीडरशिप बोनस मिलना है। तो एक परसेंट लीडरशिप बोनस तो आपके स्पॉन्सर को चला जाएगा। आपके और आपके स्पॉन्सर के बीच जो आधे परसेंट का डिफरेंस रहा तो उस स्पॉन्सर की Team से आपको आधा परसेंट लीडरशिप बोनस आएगा। तो इस तरह से डिफरेंस बेस के ऊपर लीडरशिप बोनस इनकम हमें कंपनी देती है। यहाँ पर हम बात करेंगे जो कंपनी के अंदर बहुत ही जबरदस्त अट्रैक्शन है वो है थाईलैंड टूर। कंपनी यहाँ पर प्लेटफॉर्म को प्रमोट कर रही है, लेकिन साथों साथ कंपनी का वो प्रमोट हो रहा है, जिस साथ तो यहाँ लकी ड्रॉ से लोग क्वालिफाई हो रहे हैं, ट्रैवल को इकट्ठा कर लोग पैकेज रहे हैं, ऑटोमेटिक कंपनी का जो टूरिज्म सेक्टर है वो प्रमोट हो रहा है। कंपनी थाईलैंड टूर का पैकेज हमें देती है, वो प्लान पैकेज चाहे लकी ड्रॉ में हो, वो चाहे आप दस हजार पांच सौ ट्रैवल पॉइंट से बाय कर रहे हो। तो ये लकी जो ये है वो चार नाइट पांच दिन का है, जहां पर कंपनी तीन नाइट स्टे हमें पता है सिटी में और एक नाइट का स्टे हमें बैंकॉक सिटी में देती है। थ्री स्टार होटल में रुकना है, ब्रेकफास्ट और डिनर की फैसिलिटी इंक्लूड, साथ ही एयरपोर्ट से पिकअप ड्रॉप की फैसिलिटी इस पैकेज में हमें मिलती है। और कंपनी ने कुछ साइट सीन तय किए हैं, वो साइट सीन घूमने का मौका भी हमें इस पैकेज में मिलता है। दोस्तों बात करूं तो कंपनी का विजन बहुत ही क्लियर है कि जो भी ट्रिप कंपनी के साथ जुड़ता है और का सपना है, तो यकीन है दोस्तों आपका ये सपना हंड्रेड परसेंट होने वाला है, क्योंकि कंपनी ने यहाँ पर इतने सारे हमें ऑप्शन दिए हैं कि जहां से हम थाईलैंड टूर विन कर सकते हैं, एड कर सकते हैं। पहला ऑप्शन है कि हम लकी के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं, अगर हम लकी हैं तो वहां से थाईलैंड ट्रिप मिलती है। और दूसरा ऑप्शन है कि जब जब आपकी आईडी पे पैकेज अपग्रेड होते रहेंगे तब तब आपको कंपनी ट्रैवल पॉइंट देगी, तो उस ट्रैवल पॉइंट को जमा करके भी आप थाईलैंड टूर का पैकेज परचेस कर सकते हैं। यहाँ पर जितने भी लोग यहाँ पर थाईलैंड टूर विनर है तो बहुत ही कम समय के अंदर अभी जो लेटेस्ट गाइडलाइन आई है थाईलैंड गवर्नमेंट की, जिसके ऊपर अभी कंपनी वर्क कर रही है, तो शायद नवंबर के एंडिंग तक जितने भी लोग यहाँ पर अचीवर है थाईलैंड टूर के, तो उन लोगों को नवंबर के एंड या दिसंबर के फर्स्ट वीक के अंदर कंपनी थाईलैंड टूर ऑर्गेनाइज करने वाली है।
अभी जो नोटिफिकेशन थाईलैंड गवर्नमेंट से आई है उसके ऊपर अभी प्रॉपर स्टडी कर रही है कंपनी कि किस तरह से इस टूर को मैनेज करे और किस तरह से जो जो अचीवर्स है उन लोगों को थाईलैंड लेके जाए। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करेंगे टर्म्स कंडीशन के बारे में। आपकी जो भी इनकम बनती है उनमें से कंपनी 20% का डिडक्शन करती है। ये 20% का डिडक्शन आपके पैकेज पे आईडी अपग्रेड करने के लिए, पैकेज को अपग्रेड करने के लिए करती है। जैसे ही आपकी आईडी पे तीनों पैकेज अपग्रेड हो जाते हैं उसके बाद ये 20% का डिडक्शन नहीं होता है। उसके बाद केवल 10% का डिडक्शन कंपनी करती है, लेकिन ये जो 10% का डिडक्शन कंपनी करती है उनमें से 5% की अमाउंट यूटिलिटी वॉलेट में मिल जाती है आपको और 5% की अमाउंट आपको बीएमवाईटी वॉलेट मतलब ट्रैवल फंड के तौर पे आपको मिल जाती है। 5% गवर्नमेंट के मुताबिक कंपनी टीडीएस डिडक्ट करती है, 5% एडमिन चार्ज डिडक्ट करती है और जो भी मेंबर का पे आउट दो सौ रुपए का होता है उसके पास दो ऑप्शन है। उस पहला ऑप्शन है कि आप अपना पे आउट कभी भी विड्रॉल कर सकते हैं, कभी भी अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। कंडीशन ये है कि आपके कमीशन वॉलेट के अंदर दो सौ रुपए की अमाउंट होनी चाहिए। यहाँ पर कंपनी ने हमें क्विक विड्रॉल का ऑप्शन दिया है कि जब हमारा पे आउट चाहे हम हमारे अकाउंट में ले सकते हैं। अगर आप क्विक विड्रॉल का ऑप्शन यूज नहीं करते हैं तो रात को 12 बजे के बाद पेमेंट ट्रांसफर कर देती है, उसके लिए आपको विड्रॉल करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जब आप कंपनी के क्विक विड्रॉल को, विड्रॉल के ऑप्शन को यूज करते हैं तो उस पर पांच रुपए साठ पैसे जो सर्विस चार्ज होता है वो डिडक्ट होता है। अगर आप चाहते हैं कि मुझे इमरजेंसी जरूरत है फंड की और मुझे क्विक विड्रॉल लगाना है तो आपको ध्यान में रखना है कि पांच रुपए साठ पैसा उसके ऊपर कंपनी सर्विस चार्ज डिडक्ट करती है और रात को 12 बजे तक आपको वेट करने की तैयारी है तो कोई दिक्कत नहीं, उसके ऊपर कोई सर्विस नहीं करता है। लेकिन दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में पे आउट लेने के लिए पहले तो प्रॉपर तरीके से आपको बैंक देनी पड़ेगी, क्योंकि जब आप प्रॉपर तरीके से बैंक डिटेल डालेंगे तभी आपके अकाउंट में पेमेंट आएगी, क्योंकि बहुत सारे लोग जल्दबाजी के अंदर कुछ भी मतलब डिटेल डाल देते हैं जिसके चलते उनके अकाउंट में पेमेंट टाइम से नहीं पहुंचती है। तो मैं उनसे निवेदन करूंगा कि जब भी आप किसी भी व्यक्ति का केवाईसी अपडेट कर रहे हो तो खास ध्यान रखिए कि उनकी बैंक कहीं मर्ज तो नहीं हो चुकी है, क्योंकि पिछले साल के अंदर हमने देखा है कि बहुत सारी बैंक एक दूसरे में मर्ज हो चुकी है और उन्होंने 1 अगस्त से अपना नया आईएफएससी कोड जारी किया है। तो कहीं आपकी बैंक मर्ज हो चुकी है तो ब्रांच पे जाइए, नया आईएफएससी कोड लाइए, तब आपको बेटर फैसिलिटी पे आउट की यहाँ पर मिलेगी। इसी के साथ साथ दोस्तों आप इस सिस्टम के अंदर जुड़े हैं और कहीं ना कहीं आप इस सिस्टम से जो पैसा कमाना, कमाने की जो तैयारी लेकर आए हैं और नहीं कमा पा रहे हैं, तो दोस्तों इस बिजनेस प्लान की सिस्टम को सिंपल 3 स्टेप में समझना है। अगर आपने ये 3 स्टेप को समझ लिया, आपकी डाउनलाइन को समझा दिया और इसका इंप्लीमेंट कर दिया, तो यहां से लाखों रुपए आप बहुत ही कम समय के अंदर बना पाएंगे।
दोस्तों, यहाँ पर तीन स्टेप फॉलो करने हैं। इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसके अंदर दिमाग का दही नहीं करना है। दोस्तों, कुछ लोगों को हमने यहाँ पर देखा है कि वो प्लान का ऑपरेशन करते हैं और छोटे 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 पॉइंट्स को लेकर अभी भी क्वेरी बनाकर बैठे रहते हैं। क्योंकि मैंने देखा है कि जो गरीब व्यक्ति होता है ना, वो बहुत बुद्धिशाली होता है। और एक तरह से ये भी बोला जा सकता है कि जो बुद्धिशाली होता है वो गरीब होता है। तो वो लोग क्या करते हैं कि बार बार बिजनेस प्लान का ऑपरेशन करते रहते हैं और अपना टाइम बिगाड़ते रहते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमें कुछ जरूरत नहीं है, क्योंकि board my trip से किसी व्यक्ति को पर डे डेढ़ सौ रुपए जा रहा है, किसी व्यक्ति को पांच हजार भी जा रहा है। तो क्यों जा रहा है? क्योंकि सिस्टम प्रूवन हो चुका है। हिमालय पे एक व्यक्ति पहुंचा है, उसका मतलब ये नहीं है कि एक ही व्यक्ति हिमालय पर पहुंच सकता है। दोस्तों, उसको पॉजिटिव तरीके से लो। अगर एक व्यक्ति हिमालय पर पहुंचा है तो मान लीजिए वहां पर जाने का रास्ता है तभी वो पहुंचा है। तो यहाँ पर जो व्यक्ति पांच हजार रुपए कमा रहा है तो कहीं ना कहीं उसने सिस्टम को इंप्लीमेंट में ला दिया है। अगर आप भी इस सिस्टम को अभी ऑपरेशन के मोड में है तो मैं आपसे एक चीज बोलूंगा कि हमारी जो लाइफ का इंटरवल है, तो इंटरवल तक का पिक्चर पूरा हो चुका है। और मैं आशा रखता हूं कि अभी यहाँ पर जितने भी लोग मीटिंग में जुड़े हैं उन लोगों की इंटरवल तक की पिक्चर हिट नहीं है। और अभी भी आप अभी बिजनेस प्लान को लेकर ऑपरेशन में रहे हैं और ऑपरेशन कर रहे हैं और रिसर्च कर रहे हैं, तो मैं आपको एक ही एक ही चीज बोलूंगा कि ये रिसर्च करने का समय नहीं है। आप चाहते हैं कि इंटरवल बाद की आपकी पिक्चर हिट हो तो आपकी अपलाइन जो बता रही है वही करिए, आपका दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है इस सिस्टम के अंदर। पहला ऐसा व्यवसाय है जहां पर दिमाग ना लगाकर अपलाइन की बात सुनकर पैसा कमाना है। दोस्तों, सिंपल स्टेप है यहाँ पर। आप आज इसको लेकर जाइएगा, अच्छी बात लगे तो इसको आप लेकर जाइएगा और कल से फील्ड के अंदर इंप्लीमेंट करिएगा, आप hundred percent board my trip business के अंदर सक्सेस हो जाएंगे। दोस्तों, पहला स्टेप है, अगर आप इस सिस्टम के साथ जुड़े हो, अभी तक आपने अपना आईडी एक्टिव नहीं किया है, तो पहली प्रायोरिटी दीजिए आप अपना आईडी एक्टिव करिए, क्योंकि जो व्यक्ति फ्री में board my trip के साथ जुड़ता है वो हवा में ही रहता है, उसकी किसी भी लेग में किसी भी डाउनलाइन में पोजीशन सेट नहीं होती है, क्योंकि फ्री वाले मेंबर को कंपनी लेवल में जगह नहीं देती है। अगर कंपनी फ्री वाले मेंबर को लेवल में जगह देने की शुरुआत कर दे तो मैं एक ही दिन के अंदर बारह लेवल का काम हो सकता है, लेकिन कंपनी यहां पर उसी व्यक्ति को लेवल में प्लेसमेंट देती है जिसका आईडी एक्टिव है। अगर आपने अपना आईडी एक्टिव किया है तब आप आगे वाले को बता सकेंगे कि डेली क्लेम बोनस कैसे लिया जाता है, लकी ड्रॉ में कैसे इन्वॉल्व हो जा, हुआ जा सकता है, वो सारी चीज आप पेड होने के बाद लोगों को बता सकते हैं।
इसके बाद दूसरा स्टेप यहाँ पर हमें फॉलो करना है। दोस्तों, दूसरे स्टेप के अंदर कंपनी की आपने तीसरी इनकम देखी और सुनी है, तो तीसरी इनकम है बूस्टर लेवल बोनस जो 30 परसेंट मिलती है। बूस्टर लेवल बोनस इनकम लेने के लिए आपकी आईडी से तीन लोगों को डायरेक्ट जोड़ना जरूरी है। अगर आपने अभी तक अपनी आईडी से तीन लोगों को डायरेक्ट नहीं जोड़ा है तो आपको चौथे लेवल से बारहवें लेवल में जो भी मेंबर अभी जुड़ रहे हैं उसकी इनकम नहीं मिलेगी। तो दूसरा स्टेप हमें फॉलो करना है, जितना जल्दी हो सके हमारी आईडी से तीन लोगों को डायरेक्ट जोड़ना है, क्योंकि जैसा आप करेंगे वैसा आपकी डाउनलाइन करेगी। और तीसरा स्टेप यहां पर आपको फॉलो करना है कि आपकी आईडी से दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ना है। तीन लोगों को तो आप डायरेक्ट जोड़ चुके हो, अब केवल सात लोगों को डायरेक्ट जोड़ना है। आपको इस सिस्टम को फॉलो करके सात लोगों को डायरेक्ट जोड़ देना है। जैसे ही आप दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ देंगे तो ये बिजनेस प्लान का जो लास्ट लेवल है, सारी इनकम लेने के लिए जो लास्ट क्वालिफिकेशन है वो दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ने की है। जैसे ही आपने दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ दिया, आप ब्रॉन्ज पूल के अंदर क्वालिफाई हो जाते हो, ब्रॉन्ज पूल में पहुंच जाते हो, यानी कि ग्यारह करोड़ रुपए की इनकम लेने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। तो दोस्तों बहुत ही छोटा सा टारगेट है, दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ना मतलब पांच सौ पच्चीस रुपए से दस लोगों को जोड़ा तो पांच हजार दो सौ पचास रुपए का बिजनेस आपने कंपनी को दिया। अगर आप पांच लो, दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ा है तो आपको टोटल इनकम कितनी आएगी आप देख सकते हो, उसका पूरा कैलकुलेशन भी आप कर सकते हो क्योंकि आप समझदार हैं और आपने जो भी अभी ये इनकम देखी है उसके मुताबिक आप ये दस लोगों को डायरेक्ट जोड़ेंगे तो कम से कम सत्रह सौ रुपए से लेकर दो हजार रुपए की इनकम आप यहां से कमाएंगे। अंदाजा लगाइए पांच हजार दो सौ पचास रुपए का बिजनेस देने पर दो हजार रुपए तक की इनकम आपको यहां से मिलनी है, यानी कि थर्टी थ्री परसेंट से भी ज्यादा इनकम आप कमा रहे हो। ये तीन स्टेप आपने समझ लिए, ये तीन स्टेप को आपने अपने लाइफ में फॉलो कर दिए और आपकी डाउनलाइन के अंदर इंप्लीमेंट कर दिए, तो दोस्तों board my trip business के अंदर आप लाखों रुपए कमाएंगे। क्योंकि यहां पर मैंने जैसा पहले की पहले ही भी बताया आपको कि एक व्यक्ति ऐसा है जो डेढ़ सौ रुपए कमा रहा है और एक व्यक्ति ऐसा है जो पांच हजार रुपए भी कमा रहा है। दोस्तों प्लान तो सभी के लिए सेम है, मेरे लिए अलग नहीं है, आपके लिए अलग नहीं है। तो मामला क्या है कि एक आदमी डेढ़ सौ रुपए कमा रहा है, एक आदमी पांच हजार रुपए कमा रहा है। तो दोस्तों मामला ये है कि जो आदमी पांच हजार रुपए कमा रहा है उसके पास पांच हजार रुपए तक का नॉलेज है और जो आदमी डेढ़ सौ रुपए कमा रहा है उसके पास डेढ़ सौ रुपए का नॉलेज है। अगर आप भी अभी डेढ़ सौ दो सौ रुपए के आसपास चक्कर लगा रहे हैं तो समझ लीजिए कहीं ना कहीं आपका आपके पास ये बिजनेस प्लान को प्रमोट करने की प्रॉपर नॉलेज नहीं है। इसीलिए हम आपको बोलते हैं कि मीटिंग में आइए, मीटिंग में आइए, क्योंकि बार बार मीटिंग में आने से, बार बार एक ही एक ही कैसेट सुनने से आपको पूरी स्टोरी, पूरा पिक्चर, पूरा डायलॉग आपको याद रह जाएगा और आप किसी भी व्यक्ति के सामने बैठेंगे वो आदमी आपको मना नहीं करेगा।
लेकिन यहाँ पर पहले ही दिन बिज़नेस प्लान देख लिया, दिमाग में करोड़ों रुपए की बात आ गई और दूसरे ही घंटे में बिज़नेस प्लान दिखाने निकल जाते हैं और सामने वाला दो ऐसे सवाल कर देता है तो उल्टा मुँह की खाकर वापस आ जाते हैं। ये तो मेरे से नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? अगर सामने वाला बोलता है कि ये बिज़नेस तेरे से नहीं होगा तो उसको बोल के आइए कि ये बिज़नेस तू नहीं कर सकता, मैं कर सकता हूँ, क्योंकि उसने बिज़नेस प्लान अभी नहीं देखा है, आपने देखा है। दोस्तों, ये बिज़नेस प्लान जब तक आप प्रॉपर तरीके से समझ नहीं लेते हैं, तब तक किसी भी व्यक्ति को मत दिखाइए, क्योंकि यहाँ पर आप डायमंड, आप सोना बेचने के लिए निकले हैं। अगर प्रॉपर उसकी मार्केटिंग नहीं करेंगे तो लोग सोने को भी पित्तल समझ लेंगे। और मैं नहीं चाहता हूँ कि हमारा जो रियल गोल्ड है उसको कोई मार्केट में पीतल करे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर आपको संकल्प भी करना पड़ेगा, क्योंकि आज आप इस कंपनी के साथ जुड़े हैं, कल दो तीन दिन महीने बाद अगर आपको कोई दूसरी अपॉर्चुनिटी मिली उसके अंदर चले जाएँ, तीसरे महीने के बाद तीसरी अपॉर्चुनिटी में चले जाए, इस तरह से आप अपने झोले के अंदर बार बार कंपनियाँ बदलते रहेंगे तो डियर फ्रेंड्स, आप डायरेक्ट सेलिंग बिज़नेस के अंदर आपकी पूरी सत्तर साल की लाइफ घिस जाएगी, आप सक्सेस नहीं होंगे। अलग अलग जगहों पे गड्ढा खोदने से बेहतर है कि एक ही जगह जगह के ऊपर 180 फुट का गड्ढा कर दिया जाए तो लाइफ टाइम पीने का पानी आपको बाहर से नहीं लाना पड़ेगा। दोस्तों, पाइपलाइन बिछाना है और पाइपलाइन एक दिन में नहीं बिछती है, कम से कम तीन साल सिस्टम से कंपनी को देने पड़ेंगे। संकल्प करना पड़ेगा, क्योंकि संकल्प के अंदर जो ताकत है और जो संकल्प आपकी नाभि से आता है तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको सफल होने से नहीं रोक सकती। दोस्तों, ये संकल्प की शक्ति के ऊपर मैं आज आपके साथ एक छोटी सी स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों, एक घर के अंदर एक आदमी था, उसकी दुकान थी और उसकी बीवी बोली, अपने गुरुजी जब घर पे आए तो उसकी बीवी बोली कि इन्होंने अपनी लाइफ के अंदर कभी भी कोई संकल्प ही नहीं किया है, आप उसको कुछ राय दीजिए, कुछ सलाह दीजिए कि वो अपने लाइफ में कुछ संकल्प ले जिससे वो आगे बढ़ सके, लेकिन कभी हमारी बात को सुनते ही नहीं है और हमें टाल देते हैं। तो आप गुरुजी घर पे आए हैं तो कुछ हमारे घर वाले को भी ये संकल्प की बात बताए ताकि वो भी संकल्प ले और सक्सेस हो। और वो आदमी जिसको संकल्प नहीं लेना था, जो आदमी पहले संकल्प की बात ही नहीं सुनता था, वो बहुत ही चालू आदमी था, उसको तो जैसे तैसे गुरुजी की बात को टालना था। तो गुरुजी ने उसको ज्ञान दिया कि भाई संकल्प की शक्ति इतनी जबरदस्त है कि जो तू मांगेगा वो पाएगा, लेकिन कम से कम एक संकल्प तो कर। तो ये भी आदमी चालू था, उसने बहुत ही छोटा सा संकल्प कर लिया। उसकी जो दुकान थी उसके सामने एक कुम्हार का घर था, तो वहाँ पर गधे तो रोज दिखते थे। तो इसने संकल्प ले लिया, गुरुजी आप कह रहे हैं तो मैं अभी संकल्प लेता हूँ कि हर रोज मैं गधे को देखने के बाद ही खाना खाऊँगा।
अब संकल्प तो संकल्प था, भले ही वो छोटा था, उसने संकल्प ले लिया। अब उसकी बीवी रोज सुबह वहां टिफिन देने जाती थी, वो सामने गधा देखता था, खाना खाता था, गधा देखता था, खाना खाता था, गधा देखता था, खाना खा, ऐसा चलता रहा चार पांच छह महीने। अब एक दिन ऐसा हुआ कि हर रोज गधे को देखकर खाने की उसको आदत पड़ गई थी और एक दिन सामने गधा दिखाई नहीं। बारह बज गए, गधा नहीं दिखे, एक बज गई, गधा नहीं दिखे। अब वो आदमी एकदम बेचैन सा हो गया कि हर रोज ये गधा दिखता था, आज दिख क्यों नहीं रहा है। तो वो उसके घर पे जाकर इंक्वायरी करके आया कि ये गधा आपका रोज यहाँ पर बंधा रहता था, कहाँ गया है? तो उसकी बीवी ने बोला कि वो गधे को लेकर मिट्टी लेने गए हैं। कहाँ गए हैं? कभी ये बाहर, गांव के बाहर गए हैं, आ जाएंगे एक घंटे के अंदर। वो एक घंटे तक वेट करने के लिए बैठ गया, एक घंटे के अंदर नहीं आया। फिर वो बेचैन हो गया। फिर उसने सोचा कि लाओ मैं गधे को देखकर आता हूँ, वो गांव के पास ही तो गया है। तो वो आदमी साइकिल लेके गांव के पास जो गधा मिट्टी लेने गया था वहां पहुंचता है। और होता क्या है कि गधे को लेकर जो उसका मालिक मिट्टी लेने जाता है तो मिट्टी को खोदते समय उसको वहां से सोने का कलश मिलता है, जहां बहुत ही अशरफिया होती है, सोने के सिक्के होते हैं। अब जैसे ही उसने घड़ा हाथ में पकड़ा और ये आदमी ने दूर से चिल्लाया कि मैंने देख लिया, मैंने देख लिया, मैंने देख लिया, तो वो गधे का मालिक समझ गया कि उसने मुझे सोने के साथ देख लिया। तो उसने सामने से दूसरी आवाज लगाई, तूने देख लिया तो कोई बात नहीं, आधा तेरा आधा मेरा। तो दोस्तों, केवल गधे को देखकर खाने का संकल्प किया और उसको सोने की अशरफिया मिल सकती है। संकल्प छोटा सा था और सोना मिल गया। तो दोस्तों, क्या यहाँ पर हमारे फैमिली के सपने पूरे करने के लिए, हमारे बच्चे के अच्छे एजुकेशन के लिए, हमारे लिए बड़े घर के लिए, टाइम फ्रीडम के लिए, अच्छी लाइफस्टाइल के लिए, रिटायरमेंट वाली लाइफ के लिए, क्या हम एक छोटा सा संकल्प नहीं कर सकते? जहां पर आप टिकेंगे वहां पर आप आगे बढ़ेंगे। अगर आपको दो, दोस्तों, अगर आपको टिकने की हैबिट आ गई तो board my trip के अंदर आप आने वाले समय के अंदर करोड़ों रुपए कमाएंगे। आज इस बात को आप लेकर जाइएगा कि केवल गधे को देखने से, गधे को देखने का संकल्प करने से अगर लाखों रुपए वो मालिक कमा सकता है, तो हम तो दोस्त एक ऐसे सोने के साथ लेकर, सोने का, सोने वाला बिजनेस लेकर निकले हैं, जहां इसको अच्छी तरह से आपने प्रमोट कर दिया तो दुनिया का कोई भी व्यक्ति आपको मना नहीं कर पाएगा। दोस्तों, आप मार्केट में देखिए आज कौन सा बिजनेस, कौन सा सेक्टर प्रमोट होने वाला है। दोस्तों, हम ऐसे सेक्टर के अंदर है जहां कंपटीशन के बगैर जबरदस्त ग्रोथ होने वाली है। बूमिंग फैक्टर में हम आ चुके हैं दोस्तों। अब या तो आप यहां से हट जाइए या तो डट जाइए, क्योंकि बीच वाली स्थिति में कभी भी मत रहिए। मैं हर मीटिंग के अंदर आपको बोलता हूं, या तो इस सिस्टम को नकार दीजिए, छोड़ दीजिए, या तो आप लोगों को अनदेखा करके आगे बढ़, बढ़ते चले जाइए।
क्योंकि आप जिस लेवल पर, आप जिस टाइम के अंदर इस सिस्टम के अंदर आए हैं, दोस्तों भगवान से आप प्रार्थना करिएगा कि आप बहुत लकी हैं, भगवान ने आपको इस सिस्टम के अंदर काम करने के लिए भेजा है। दोस्तों आपको ये सिस्टम इतनी जबरदस्त इनकम देने वाला है, केवल आपकी इच्छा शक्ति होनी चाहिए। अगर आप इस सिस्टम से पांच हजार रुपए की इच्छा शक्ति रखते हैं तो आप पांच हजार कमाएंगे, पांच लाख की इच्छा शक्ति रखते हैं तो पांच लाख कमाएंगे। आपको तय करना है आप कितना कमाने आए हैं, क्योंकि ये तो दरिया है, आपको जितना पानी चाहिए उतना ले सकते हैं, लेकिन आप में दम होना चाहिए। दोस्तों कल नवरात्रि चालू हो रही है, बहुत ही पावन दिन है और कंपनी कल कुछ जबरदस्त अनाउंसमेंट करने वाली है, जो हम कल की मीटिंग के अंदर हम उसको डिस्कस करेंगे और बिजनेस को जबरदस्त तरीके से कैसे आगे लेकर जाना है उसके ऊपर भी प्रॉपर बात करेंगे। तो दोस्तों कल मीटिंग के अंदर हम मिलेंगे रात को आठ बजे इसी समय, और मैं आपको आशा, मैं आपको बोलता हूं और रिक्वेस्ट भी करता हूं कि कल की मीटिंग को बहुत ही खास बनाएंगे। आपके सभी टीम के लीडर को इनवाइट करिएगा, सभी लोगों को ये मैसेज फॉरवर्ड करिएगा और कल की मीटिंग के अंदर जबरदस्त कंपनी के माध्यम से जो भी हमें जानकारी मिलनी है उसको हम मीटिंग के अंदर शेयर करेंगे। तो दोस्तों आप सभी लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, आज की मीटिंग के अंदर आप आए, आप सभी लोगों का शुक्रिया। और इसी के साथ आज की आज की मीटिंग को यहाँ हम पूर्ण करेंगे। थैंक यू, धन्यवाद, गुड नाइट।